नमस्कार ओम सायराम, साई की कहानी साई भक्तो के संग आज के इस कारिक्रम में हम सबे साई भक्तो का स्वागत करते हैं नायक तुम्हे ब्रह्म्हांड के पालक रक्षकनात ओम सायराम, सद्गुरु श्री साईनात महराज की शिक्षाएं और तत्व ज्यान, श्री साई ज्यानेश्वरी के माध्यम से साई भक्तों के लिए उपलब्ध है नमस्कार ओम सायराम, साई की काहानी साई भक्तों के संग आज के इस कारेक्रम में मैं श्रीडे से साई कादाकार, नारदी किर्थन का प्रवचन का किरन शास्री सभी साई भक्तों का स्वागत करता हूँ साई प्रवाट्टीवी श्रीडे के माध्यम से नारदी किर्थन का साई भक्त डास गुनु महराजिन के कावब्यों पर आधारित स्री साइवावाप नाना साहिप चाजर गर्जी को समझा रहे है उबदेश कर रहे हैं कि जो एक प्रारव्द कर्म है उस प्रारव्द कर्म के अनुसारी दिह प्राप्त होता है और जैसे पशू, पक्षी अन्यनले जो प्राणी है इनके जो कर्म फल बिन्ता है उसी के अनुसार उसी न्याईं के अनुसार यहाँ वी जो आगे आने वाला हैं यहां भी साई बाबा बता रहे है कि यह जो मनुष्य देव को भी इस प्राणियों के तरही प्रारब्द और कर्म फल के नुसारी भोग करना परता है। तो चलो सुनते हैं कि आगे बाबा इस मनुष्य जीवन का जो देए या जो कर्म है एक किस तरह से हैं तो आगे के जो इस पंतियों में साई बाबा को बता रहे हैं। तो चलो सुनते हैं या पठन करते हैं उन सुन्दर से ओवियों का। या अधिक उन्याचे कारन एक देह प्रारब्द जान ते अवगे भोगेल्याविन कालत्रै सुटेना। तो चद्नाय मानवदात एक गरीव एक स्रिमंत एक सभाग्य एक अनात एक बिक्षा मागत से। एक उडवी घुड़े गाड़या एक आचात्या महल माड़या एक जागे वरी उढ़या दिगंबर निजत से। किते कासे मुले होती किते काचे होनी जाती किते कवांज रहाती किते कत्रासती संततिला। तो चलो सुनते हैं उस सुन्दर से भोवी का हम निरुपन करें। स्री साइनात महराज नाना सायथ चांदरकरजी को समझा रहे हैं। कि नाना यह जो प्रारद्द है इस प्रारद्द के अनुसारी हमें यह दिह मिलता है। और उस कर्मफल के अनुसारी हमें भी यह भोगतना पड़ता है। क्योंकि इस जो कर्मफले उसको भोगे बिना उसका भोग की यह बिना तीनो कालत से हमारी चुट्टी ने होती है। चुटकारा नहीं होता है। जैसे प्राणियों के लिए पंचियों के लिए कि चुट्टी चुट्टी जन्तु है। उस प्रारप्द कर्म के नुसारी भोग करना पड़ता है। उसी न्याय से इस मनुष्य दिह जो मिला है उसको भी यह कर्मफल यह प्रारप्द भोग पड़ता है। जैसे कर्मफल उसके अनुष्य दिह मिला है उसके अनुष्य भोग भी है। जैसे मनुष्य दिह पाकर कोई गरिभ है, कोई श्रीमंत है, कोई भाग्यवान है, कोई अभादा है, कोई पिक्षा मांकर खाने वाला है। किसी विप्ति के पास बड़े बड़े अच्छेशी गाडिया होती है, व्याइपी गाडिया होती है, बड़े सुख सुविदा वाली गाडिया होती है, उनमें वह भूमनते है। कोई मनुष्या बड़े-बड़े महलों में रहते है, राजाओं की तरह बड़े-बड़े महल होते है, उसमें सुख, सुविदा, सब कुछ होता है, और कोई-कोई रास्ते पे सोता है, पहिनने के लिए कपड़ा भी नहीं होता है, थंडी के दिनों में वो क्या-क्या उड़े ये पता भी नहीं चलता है और कोई तो दिगंबर आवस्ता भी रहता है कपड़ा नाम की कोई चीज पर मालूम नहीं होती है जैसे किशी व्यक्ति को संतती होती है किशी व्यक्ति को संतती होकर मर जाती है किशी को तो फूती ही नहीं और किशिक विक्ति को हो जाती है तो वहाँ उस संतती से परेशान होता है जैसे अच्छा संतान हो गई, अच्छे कर्म करने वाली, अच्छा अचारं करने वाली, अच्छे संस्कृति वाली संस्कार हो तो माता पिता को सुकुन मिलता है आनंद मिलता है घर वो प्राप्त होता है और उसी में यदी संतान यदी कू कर्मो करने वाले अच्छा अचरण नव होने वाले संस्कार हीन वाले जो संतान होती है उससे माता और पिता को दोनों को भी बड़ा कज्ट होता है उस मनुष्य देह में आकर यदि भगवान का नाम नहीं लिया भगवान का पूजा अर्चाना नहीं की सैवावा का नाम नहीं लिया तो यह देह जो मिला है इसका सदूपयोग नहीं होगा यह सदूपयोग करने के लिए यह साड़े तीन हाथ का जो हमें नर्देह मिला है तो के देह अलब हात का मानव देह अल्ला ने तुझ दिया खाया पिया सुक से सोया लाख जमाना खोया यह साड़े तीन हाथ का जो नर्देह मिला है तो उसे खाया पिया सुक से सोया न करते होगे मेरे बाबा का गुनगान कीजिए परमारत के रास्त पर चलने का जो ग्यान दिया है जो साहि गयने शोरी में जो ग्यान का उपदेश किया है इसको आप आचरन कीजिए उस रास्ते पे चले दान मेरे बाबा ने दान का बड़ा ही मुखत्व समझाया है मेरे बाबा इतने बुड़े हो चुके थे कि जो बिक्षा मांगने के लिए जाते थे न तो दिवान को हाथ लगा लगा करके वो बिक्षा मांग गेल जाते थे लोग केते थे बाबा विक्षा मांगने की जरूरत नहीं, लेकिन केते थे नहीं रहे, ये एक भिक्षा, ये दान यो मांगने ही पड़ती है, क्योंकि ये आदत तूट जाती है, ये चूट जाती है, ये तूट न जाये, ये तूट न जाये, इसलिए मुझे विक्षा मांगन पड़ता है इससे हमें दान की शिक्षा दान करना चाहिए सत्य कर्म करना चाहिए सत्य कर्म करके अपना जो आगे का जो रास्ता है वो रास्ता हमने खुद अपना बनाना है क्योंकि इस मनुष्य में देह में आये हैं तो कर्म करना ही पड़ेगा लेकि कर्म खोल भूखते पुनरपी जननम पुनरपी मरनम पुनरपी जननी जठरेशयं ऐसे ना करते हुए आमें क्या मुक्ति के रास्ते पर चलते चलते कोई डरने की जुरूरत नहीं घबराने की जुरूरत नहीं क्योंकि हमारा रखवाला हमारा रक्षन करने वाला जाको राखे साईया मार सके ना कोई बाल नबाका कर सके जो जगबेरी नहूँ अरे मेरे साई मेरे रक्षन करने वाले है मेरे बाबा मुझे संबालने वाले है तो कोन मुझे मार सकता है अरे मारने की बाद तो दुरी लेकिन एक बाल भी बाका कोई नहीं करता है चाहिए पूरी दुनिया विरूद में क्यों न जाए बैरी क्यों ना हो, क्योंकि मेरे साई, मेरे बाबा मेरे रक्षन करने वाले है मुझे डरने की जरुरत नहीं है वस भक्ति करो बाबा की गुल्गान कीजिए उस आनन्द में और भक्तिम sacrifice पेचले है तो वही हमारा जीवन सारतक हो जाता है उसी में हम आनंदिश हो जाते हैं, सचीता आनंद सुरूपको हम प्राप्त हो जाते हैं तो मैं तो मेरा भग्य समझता हूँ और जो खता सुनने वाले हैं, इनका भी बड़ा भग्य है कि यो जो नर्दे हम मिला है, इस नर्दे हम से हमें ये बाबा के सुरू का ज्यान का और भक्ति का आनंद ले सके और इस सुन्दर से सच चरिता का पारायन किजिए, ज्यानिश्वरी का पारायन किजिए, स्तवन मंजरी का पठन किजिए हमारा जीवन सुकतर हो जाता है आनंद में इस वीडियो को जादा से जादा लाइक किजिए शेर किजिए ताकि साही बाबा का उपदेश सभी साही वक्तों के गर गर तक पहुंचे ऐसे ही सुन्दर सी कथा सुन्दर सा उपदेश मैं आगे के एपिसोड में लेकर आओगा के साथ तमिल, तेलगू और मराठी में भी उपलब्ध है श्री साई ज्यानेश्वरी के परायन हे तू श्री साई ज्यानेश्वरी मंगवाने के लिए संपर्क करें श्री साई सुमिरन ट्रस्ट 9910054133 और आप साही दास राकेश चुनिजाजी को भी संपर्क कर सकते हैं 97112008300